नमस्कार दोस्तों, आप लोग का finalexam पर एक बार फिर से स्वागत है। और यहाँ पे जो है हम बात करेंगे आज, तो यहाँ पे जो है हम यूपीकै टेट का जो टेस्ट सीरीज चल रही है, तो मॉडल टेस्ट जो है यहाँ पे 11 है, ठीक है। इसको हम देखने की यहाँ पे कोशिश करेंगे, जो कि इस टेस्ट की सबसे बड़ी खासियत है हिंदी और इंग्लिश ये दोनों भाषाओं में रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे 25 प्रश्न रहते हैं, इसका आपको ध्यान रहे। और अभी तक जो है इससे पहले 10 टेस्ट हो चुके हैं, तो जो आप उसको जो नहीं देखा हो उसको जाके ज़रूर देखें, ठीक है। तो आज का टेस्ट शुरू करते हैं और देखते हैं किस प्रकार के आज प्रश्न हैं। और यहाँ पे जो प्रश्न आते हैं उनको इस प्रकार से शामिल किया जाता है कि आपकी परीक्षा में आए, मतलब यहाँ से जो प्रश्न शामिल किया जाता है उनके आने की संभावनाएँ ज़्यादा हैं, ठीक है। इसको आप जो है इसलिए अच्छे से देखा करिए, और वहाँ पे कोई अगर समस्या किसी प्रश्न में होती है तो उसको हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। देखते हैं अपना आज का वीडियो। घोड़ा दागने व सैनिकों का हुलिया लिखने की शुरुआत किसने की थी? तो यहाँ पे राइट आंसर की बात की जाए तो अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जो है इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जो है इसकी शुरुआत की गई थी, इसका आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे जो है खिलजी वंश की बात की जाए तो खिलजी वंश की जो शुरुआत है, खिलजी वंश की स्थापना, ठीक है, खिलजी वंश की जो स्थापना की गई, स्थापना जो है जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के द्वारा, ठीक है, इनके द्वारा जो है इसकी स्थापना की गई थी, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। कृषि का आविष्कार किस काल में हुआ था? कृषि का आविष्कार जो है यहाँ पे अगर बात की जाए तो कृषि का आविष्कार जो है नवपाषाण काल में किया गया था, ठीक है। कृषि का आविष्कार जो है नवपाषाण काल में किया गया था। और आग के आविष्कार की बात की जाए तो आग का जो आविष्कार हुआ था वो जो है पूरा पाषाण काल में हुआ था, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नवपाषाण काल में जो है कृषि का आविष्कार हुआ और पूरा पाषाण काल में आग का आविष्कार हुआ, ठीक है। चिकित्सा तथा औषधियों का ग्रंथ किस वेद को कहा जाता है? तो यहाँ पे राइट आंसर की बात की जाए तो यजुर्वेद को जो है चिकित्सा और औषधियों का ग्रंथ के नाम से जाना जाता है। और सामवेद को जानते हैं कि इसको जो है संगीत का जनक वेद कहा जाता है, ठीक है, संगीत का जनक वेद, इसका आपको ध्यान रखना है। और ऋग्वेद जो है सबसे पुराना है, ठीक है, सबसे पुराना वेद यहाँ पे है।
बाहर से कौन बंद कर दिया था?
तो यहाँ पे ऋग्वेद जो है सबसे पुराना है। और बात की जाए अथर्ववेद की, ठीक है, अथर्ववेद की बात की जाए तो ये जो है सबसे बाद का है, ठीक है, सबसे बाद का और लेटेस्ट है, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सबसे बाद का लेटेस्ट और सबसे पुराना जो है, सबसे पहला जो है ऋग्वेद यहाँ पे, ठीक है, इसका आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे जो हमारा अथर्ववेद है इसमें जो है जादू टोना का उल्लेख किया गया है, इसको आपको ध्यान रखना है। तंत्र मंत्र का जो उल्लेख किया गया है यहाँ पे अथर्ववेद में किया गया है। नंदवंश का अंतिम शासक कौन था? नंदवंश का अंतिम शासक की बात की जाए तो यहाँ पे घनानंद या तो धनानंद जी, ठीक है, इसका दो नाम दिया रहेगा, या तो धनानंद दिया रहेगा या तो घनानंद, ठीक है, या तो घनानंद दिया रहेगा, इसका आपको ध्यान रखना है। चाणक्य की बात की जाए तो ये चंद्रगुप्त मौर्य जो है इनके प्रधानमंत्री सलाहकार, ठीक है, प्रधानमंत्री सलाहकार सलाहकार। और इन्होंने जो है <clears throat> इनके द्वारा जो है यहाँ पे अर्थशास्त्र की रचना की गई है, ठीक है। इनकी पुस्तक का जो नाम है अर्थशास्त्र है, इसका आपको ध्यान रखना है। और चाणक्य की मदद से ही चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है यहाँ पे घनानंद की हत्या की थी और उसके बाद जो है मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी, ठीक है। और यहाँ पे जो नंदवंश है इसकी स्थापना जो है यहाँ पे महापद्मानंद के द्वारा की गई थी। ये जो है नंदवंश के संस्थापक हैं, ठीक है, नंदवंश के संस्थापक और अंतिम शासक घनानंद है। महापद्मानंद जो है चंद्रगुप्त मौर्य के पिता हैं, ठीक है। इनके पिता ये हो गए और माता का नाम जो है मूरा है, ठीक है। मूरा के नाम पर ही जो है यहाँ पे मौर्य साम्राज्य उन्होंने रखा था। चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है मूरा के नाम पे, अपनी माता के नाम पे ही चंद्रगुप्त मौर्य जो है यहाँ पे मौर्य वंश की स्थापना की थी। इसका ध्यान रखना है आपको। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा है, राज्यसभा सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो यहाँ पे जो है राइट आंसर की अगर बात की जाए तो तीस वर्ष जो है यहाँ पे होनी चाहिए आपकी उम्र जो है यहाँ पे राज्यसभा सदस्य बनने के लिए, और पच्चीस वर्ष जो है यहाँ पे लोकसभा सदस्य बनने के लिए, ठीक है। लोकसभा सदस्य बनने के लिए जो है यहाँ पे पच्चीस वर्ष की उम्र होनी चाहिए। और आप जो है वोट डालने योग्य जो है अट्ठारह वर्ष की उम्र में हो जाते हैं और इक्कीस वर्ष जो है यहाँ पे विधानसभा की बात की जाती है, ठीक है। विधानसभा आप सदस्य बनने लायक जो है इक्कीस वर्ष की उम्र में हो जाते हैं। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। साइमन कमीशन की स्थापना कब की गई थी? तो यहाँ पे जो है राइट आंसर की बात की जाए तो आठ नवंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को जो है इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। इसकी स्थापना जो आठ नवंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को की गई थी। और भारत जो है ये तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को भारत आ गया था, ठीक है। भारत आया, भारत आया, ठीक है। तो तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को जो है भारत आ गया। और यहाँ पर उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस की बात की जाए तो ये जो है इस दिन जो है काकोरी कांड हुआ था, इस दिन जो है काकोरी कांड हुआ था, इसका आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस की बात की जाए तो इस दिन जो है सांडर्स की हत्या की गई थी, ठीक है। सांडर्स की हत्या, सांडर्स की हत्या की गई थी, जिसमें जो है भगत सिंह, सुखदेव गुरु जो है, राजगुरु जो है, इनको फांसी दी गई थी इसकी हत्या के आरोप में, ठीक है। इसका आपको ध्यान रखना है। भगत सिंह के नियंत्रक एवं महालेखा, अच्छा भारत के, ठीक है, भारत के, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? तो यहाँ पे इनके राइट आंसर की बात की जाए तो राष्ट्रपति जो है इनकी नियुक्ति करते हैं, ठीक है। राइट आंसर जो है हमारा यहाँ पे राष्ट्रपति है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमारे राष्ट्रपति वर्तमान में जो है रामनाथ कोविंद है, रामनाथ कोविंद वर्तमान जो है राष्ट्रपति हैं। और लोकसभा अध्यक्ष जो है यहाँ पे <clears throat> Om Birla हैं, ओम बिरला हैं यहाँ पे लोकसभा अध्यक्ष। और यहाँ पे वित्त मंत्री की बात की जाए तो निर्मला सीतारमण है, निर्मला सीतारमण। आपको जो वर्तमान पद हैं वो भी याद रहने चाहिए, क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न सीधे सीधे पूछ लेता है, ठीक है। और प्रधानमंत्री जो है नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी हैं, ठीक है। और यहाँ पे बात की जाए थोड़ा से और, तो यहाँ पे जो वर्तमान में जो हमारे महा नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की बात की जाए तो कौन है इस समय जो है राजीव महर्षि हैं, ठीक है। इस समय जो है वर्तमान में जो है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जो है राजीव महर्षि हैं, ठीक है, राजीव महर्षि हैं, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है, राजीव महर्षि हैं। और यहाँ पे नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के विषय में जो है हमारे संविधान में जो है अनुच्छेद 148 के अंतर्गत दिया गया है, ठीक है, इसके विषय में जो है अनुच्छेद 148 में उल्लेख किया गया है। और जो एक महान्यायवादी होता है, जो हमारे सरकार का जो है वकील होता है, ठीक है, महान्यायवादी जो होता है उसकी बात की जाए तो उसके विषय में जो है यहाँ पे अनुच्छेद जो है 76 में दिया गया है, अनुच्छेद 76 में। और इसमें जो है हमारे जो महान्यायवादी हैं के के वेणुगोपाल हैं, ठीक है, के के वेणुगोपाल, वेणुगोपाल जो है के के वेणुगोपाल जो है इस समय वर्तमान में हमारे जो है महान्यायवादी हैं और इनके विषय में जो अनुच्छेद हमारे 76 में दिया गया है, ठीक है, इसका आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आठवें प्रश्न की बात की जाए आरआरबी की स्थापना कब की गई थी, तो यहाँ पे जो आरआरबी की स्थापना की अगर बात की जाए तो 2 अक्टूबर 1975 को जो है यहाँ पे आरआरबी की स्थापना की गई थी, ठीक है, 2 अक्टूबर 1975 को। और आरआरबी की फुल फॉर्म की बात की जाए तो रूरल रीजनल बैंक है, ठीक है, रूरल रीजनल बैंक, ठीक है, रूरल रीजनल बैंक, इसकी स्थापना जो है 2 अक्टूबर 1975 को की गई, इसका आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे जो अब बात की जाए 1 अप्रैल 1935 को जो है <clears throat> यहाँ पे आरबीआई की स्थापना हुई थी, ठीक है, आरबीआई की यहाँ पे स्थापना हुई थी। और यहाँ पे 1 जनवरी 1949 को जो इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था, यानी नेशनलाइजेशन हुआ था, ठीक है, राष्ट्रीयकरण हुआ था, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है, राष्ट्रीयकरण हुआ था या नेशनलाइजेशन हुआ था। तो आपको जो है बैंक से भी जो थोड़ा सा इतिहास है, बैंकिंग इतिहास है, उसको भी आपको याद रखना है, ठीक है, यहाँ से प्रश्न आते हैं। ऊटी एक पर्वतीय नगर है या किस राज्य में है, तो मैं जो है पर्वतीय नगर जो है उनको <clears throat> धीरे धीरे शामिल कर रहा हूँ, तो आपको पर्वतीय नगर भी याद रखना है क्योंकि आपका एग्जाम ऐसा है इसमें बहुत बेसिक चीज़ें पूछना है, तो आपको जो है नॉर्मल चीज़ें याद रहनी चाहिए, ठीक है। तो ऊटी एक जो पर्वतीय नगर है ये कहाँ पे है, तो इस, इसकी अगर बात की जाए तो ये तमिलनाडु में है, ठीक है, इसका आपको ध्यान रखना है, ये तमिलनाडु में है। और यहाँ पे उत्तराखंड की बात की जाए, उत्तराखंड में जो है अल्मोड़ा, अल्मोड़ा जो है उत्तराखंड में पड़ता है। यहाँ पे जो है नैनीताल, ठीक है। और यहाँ पे तमिलनाडु में जो है कुन्नूर एक है, जो कि कुन्नूर को अब राजधानी बनाया जा रहा है उसकी, ठीक है। कुन्नूर, कोडाई नाला, कोडाई नाल भी यहाँ पे एक पर्वतीय नगर है, ठीक है। दो और हो गए, ऊटी, कुन्नूर और कोडाई नाला, ठीक है। और पश्चिम बंगाल की बात की जाए तो यहाँ पे जो है दार्जिलिंग है, इसका आपको ध्यान रखना है, दार्जिलिंग जो है पश्चिम बंगाल में है, ठीक है, ये दार्जिलिंग है, पाकि, पाकि, पाकिस्तान नहीं पश्चिम बंगाल है, ठीक है। और हिमाचल प्रदेश की बात की जाए तो यहाँ पे कुल्लू मनाली घाटी, कुल्लू यहाँ पे है। उसके बाद डलहौजी, ठीक है, डलहौजी यहाँ पे है, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के मुख्यालय की बात की जाए तो वाशिंगटन डीसी में है, ठीक है, वाशिंगटन डीसी में है। और इसकी स्थापना जो है 1945 में हुई थी, ठीक है, इसकी स्थापना जो है 1945 में हुई है। और विश्व बैंक जो है, विश्व बैंक, ठीक है, वर्ल्ड बैंक जो है उसका मुख्यालय भी जो है यहीं पर है, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसकी भी स्थापना 1946 में हुई थी। अब जिनेवा में बात की जाए तो जिनेवा में जो है डब्ल्यू एच ओ और डब्ल्यू टी ओ, जिनेवा में जो है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन विश्व स्वास्थ्य संगठन और यहाँ पे वर्ल्ड ट्रेड विश्व व्यापार संगठन, दोनों का जो है मुख्यालय जो है जिनेवा में है। और रोम में बात की जाए तो यहाँ पे संयुक्त राष्ट्र संघ खाद्य एवं कृषि संगठन, ठीक है, यहाँ पे जो है संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त राष्ट्र खाद्य व कृषि संगठन, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ जो यहाँ पे खाद्य व कृषि जो है यहाँ पे उसका मुख्यालय है, ठीक है, और रोम में है, इसका आपको ध्यान रखना है। निम्नलिखित में से पीली क्रांति संबंधित है। निम्नलिखित में से जो पीली क्रांति है वो किससे संबंधित है? तो पीली क्रांति की अगर बात की जाए तो तिलहन से संबंधित है, ठीक है, इसका आपको पता चल गया होगा। आप अगर एग्रीकल्चर पढ़ रहे हैं तो आपको जो है इसकी जानकारी रही होगी पहले से, तो आपको जो है जितने भी यहाँ पे ब्रांचेज हैं उनको भी याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है तिलहन इसका राइट आंसर हो गया। और यहाँ पे बात की जाए पेट्रोलियम की जो है, पेट्रोलियम उत्पादन जो है काली क्रांति के नाम से जाना जाता है, ठीक है, काली क्रांति। और यहाँ पे झींगा उत्पादन की बात की जाए तो झींगा जो है गुलाबी क्रांति, गुलाबी क्रांति के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और आलू उत्पादन जो है यहाँ पे इसकी बात की जाए तो इसको गोल क्रांति के नाम से जाना जाता है, ठीक है, गोल क्रांति, गोल क्रांति के नाम से जो है इसको जाना जाता है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। पिंक सारथी योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो आपको योजनाएं जो है हमेशा अपडेट करते रहना है, क्योंकि नई नई योजनाएं जो है हमेशा शुरू होती है। इसकी योजना की शुरुआत जो है कर्नाटक राज्य के द्वारा जो है की गई। पिंक सारथी योजना का मतलब इसमें जो है महिलाओं को जो है एक बस सेवा है, तो इसमें जो है महिलाओं को सुरक्षित जो है आने जाने की व्यवस्था की, केवल इसमें जो है महिलाएं यात्रा करेंगे, ठीक है, एक बस सेवा है, इसका आपको ध्यान रखना है कि बस सेवा है। और किससे संबंधित है? तो महिलाओं से, महिला, ठीक है, महिलाओं से संबंधित है, इसका आपको ध्यान रखना है। और कर्नाटक बेंगलुरु हो गया, नई दिल्ली दिल्ली हो गया, उत्तर प्रदेश लखनऊ हो गया, पश्चिम बंगाल कोलकाता हो गया, ठीक है, इसका ध्यान रखना है आपको। वर्तमान में भारत में कितने राज्य हैं? तो वर्तमान में जो है भारत में अब जो है 28 राज्य हो चुके हैं, ठीक है, वर्तमान में जो है 28 राज्य हो चुके हैं, क्योंकि कश्मीर जो है, कश्मीर जो है यहाँ पे टूट के जो है दो राज्य बन चुके हैं, जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर और लद्दाख, ठीक है, लद्दाख, ये दो केंद्र शासित प्रदेश नए बन गए हैं, ठीक है, अलग अलग ये दोनों हैं, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। अब यहाँ पे केंद्र शासित प्रदेशों की बात की जाए तो केंद्र शासित प्रदेश जो है इस समय वर्तमान में जो है आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है, आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। इसका आपको ध्यान रखना है कि आठ हमारे पास जो है केंद्र शासित प्रदेश हैं। अभी हाल ही में जो है दमन और दीव को जो है मिलाकर एक राज्य बना दिया गया है, ठीक है, दमन, दमन व दीव, ठीक है, दमन दीव <clears throat> दमन दीव और सिलवास, यहाँ पे जो है <clears throat> दादरा नगर हवेली, ठीक है, दमन दीव, दमन दीव की बात की जाए और दादरा नगर हवेली, ठीक है, दादरा नगर हवेली, इनको जो है मिला के एक राज्य पूरा बना दिया और इनकी राजधानी जो है सिलवासा होगी, इसका आपको ध्यान रखना है। सिलवासा नहीं, यहाँ पे दमन होगी इसकी राजधानी, ठीक है, इसका ध्यान रखना है। अभी इसको निर्धारित नहीं किया गया, इसको प्रस्तावित किया गया, तो अभी जब कंफर्म होगी तो उसकी अपडेट आपको दे दी जाएगी, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत में स्थलीय सीमा किस देश से, भारत की जो स्थलीय सीमा है सबसे अधिक किस देश से लगती है, ठीक है, यहाँ पे भारत में स्थलीय सीमा जो है सबसे अधिक, सबसे अधिक की बात की जा रही है, ठीक है, मैक्सिमम जो है सर्वाधिक किससे लगती है, तो इसकी अगर बात की जाए तो राइट आंसर जो है यहाँ पे बांग्लादेश है। बांग्लादेश जो है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर, ठीक है, तो बांग्लादेश से जो है हमारी सबसे ज़्यादा सीमा लगती है। तो भारत की जो टोटल लंबाई है पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर जो है स्थल सीमा की लंबाई है, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है। स्थल सीमा कितनी लंबाई है और चार हज़ार छियानवे किलोमीटर जो है बांग्लादेश के साथ लगती है। और अगर कोई राज्य जो है सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है तो वो है पश्चिम बंगाल, ठीक है। पश्चिम बंगाल एकमात्र ऐसा राज्य है जो सबसे लंबी सीमा बनाता है, वो भी किसके साथ, तो <clears throat> यहाँ पे बांग्लादेश के साथ, इसका आपको ध्यान रखना है। और दूसरे नंबर पे अगर बात की जाए तो किसके साथ हमारी सीमा बनती है, तो पाकिस्तान के साथ चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर, ठीक है। तो यहाँ पे पाकिस्तान चाइना के साथ बनती है, सॉरी पाकिस्तान नहीं चाइना के साथ जो बनती है चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर की, <clears throat> ठीक है, इसका आपको ध्यान रखना है। और चाइना के साथ है जो है हमारी एक रेखा निर्धारित की गई है जिसका नाम मैकमोहन रेखा है, ठीक है, इसका आपको ध्यान रखना है। मैकमोहन रेखा किसके किसके बीच में है, तो चीन और भारत के बीच में है। बांग्लादेश के साथ हमारी कोई सीमा निर्धारित नहीं की गई है। और यहाँ पे पाकिस्तान के साथ बात की जाए तो पाकिस्तान के साथ जो है हमारी <clears throat> एक सीमा है यहाँ पे रेड क्लिफ, ठीक है, रेड क्लिफ, रेड क्लिफ रेखा जो है पाकिस्तान के साथ निर्धारित की गई, जो भारत और पाकिस्तान के मध्य पाई जाती है। म्यांमार के साथ भी हमारी कोई रेखा निर्धारित नहीं है, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है। म्यांमार की राजधानी की बात की जाए तो म्यांमार जो है नैपिदा क्यात है, ठीक है, म्यांमार नैपिदा क्यात, म्यांमार नैपिदा क्यात, ठीक है। और यहाँ पे चीन जो है बीजिंग, बीजिंग <clears throat> यहाँ पे जो है इसकी जो है करेंसी रेनमिनबी है, ठीक है, यहाँ पे रेनमिनबी चलती है, रेनमिनबी, लेकिन हमेशा जो है आती जो है यहाँ पे युआन आती है, ठीक है, युआन हमेशा आती है, ठीक है, इसका आपको ध्यान रखना है। युआन जो है हमेशा प्रचलित ज़्यादा है और रेनमिनबी जो है वहाँ की वास्तविक करेंसी, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो हमेशा जब ऑप्शन में युआन रहे तो युआन को आपको टिक कर देना, अगर रेनमिनबी है तो रेनमिनबी को टिक करना है। पाकिस्तान इस्लामाबाद रुपया यहाँ पे चलती है। बांग्लादेश ढाका टका, ठीक है, बांग्लादेश ढाका टका। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। विक्टोरिया झील से कौन सी नदी निकलती है? विक्टोरिया झील से जो है यहाँ पे नील नदी निकलती है, इसका आपको ध्यान रखना है, जो कि विश्व की सबसे लंबी नदी, ठीक है, विश्व की सबसे लंबी और सबसे बड़ी, सबसे लंबी व बड़ी, ठीक है, तो यही नदी है जो कि सबसे लंबी भी है और सबसे बड़ी भी है, विक्टोरिया झील से जो कि निकलती है, अफ्रीका महाद्वीप में है, ठीक है, इसका ध्यान रखना है। और अमेजन नदी जो है विश्व की सबसे चौड़ी नदी है, जल बहाव के क्षेत्र के आधार पर जो है अमेजन जो है सबसे चौड़ी नदी है, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो यहाँ पे जो है 8 मार्च को जो है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है और 20 मार्च को जो है गौरैया दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है, गौरैया दिवस। और बात करें 22 मार्च की तो यहाँ पे जल दिवस, 22 मार्च को जो है जल दिवस। और यहाँ पे <clears throat> बात की जाए अब 22 मार्च को जो जल दिवस होगा, 22 अप्रैल की बात की जाती है यहाँ पे पृथ्वी दिवस होता है, ठीक है, पृथ्वी दिवस, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है, तो आपको दिवस भी याद रहने चाहिए। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जो है जन्म जो है छपरा के सिवान में हुआ था, ठीक है, सिवान जो कि बिहार में पड़ता है, ठीक है, तो बिहार में इनका जन्म हुआ था, जो कि भारत के पहले राष्ट्रपति थे, भारत के पहले राष्ट्रपति थे और इनके द्वारा ही जो है भारत रत्न की स्थापना की गई थी, इसका भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। भारत रत्न सबसे पहले जो है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को दिया गया था, इसका भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, जिनकी जन्मदिन के उपलक्ष्य पे जो है यहाँ पे हमारे शिक्षक दिवस मनाया जाता है। अगले प्रश्न की बात की जाए तो गीतांजलि किसकी रचना है? तो यहाँ पे जो गीतांजलि जो है रविंद्रनाथ टैगोर की रचना है, इसका आपको ध्यान रखना है, जिसके लिए उनको जो है नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया था, इसका आपको ध्यान रहना चाहिए, ठीक है। स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल थे, तो स्वतंत्र भारत के जो प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल थे तो यहाँ पे सी राजगोपालाचारी थे, ठीक है। और जो है यहाँ पे आज़ादी के समय जो है गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड माउंटबेटन थे, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है, लॉर्ड माउंटबेटन थे और जो कि अंतिम गवर्नर जनरल थे। और स्वतंत्र भारत की बात की जाए तो यहाँ पे सी राजगोपालाचारी की जो कि प्रथम भारतीय और अंतिम गवर्नर जनरल थे, ठीक है। उसके बाद जो है गवर्नर जनरल का पद समाप्त कर दिया जाता है, ठीक है, इसका ध्यान रखना है। और सरदार वल्लभ भाई पटेल को जो है लौह पुरुष के नाम से और भारत का जो है बिस्मार्क भी इन्हें कहा जाता है, ठीक है। कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से किस सभ्यता को जाना जाता है? तो यहाँ पे जो है सिंधु घाटी सभ्यता को जो है कांस्य युगीन सभ्यता <clears throat> और तांबा की सभ्यता, ठीक है, तांबा सभ्यता या ताम्र सभ्यता, के नाम से जाना जाता है, ठीक है, इसका आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे जो है मोहनजोदड़ो नामक स्थल मिला जहाँ पे बहुत विशाल स्नानागार मिला है, ठीक है। मोहनजोदड़ो को जो है मुर्दों का टीला कहा जाता है। कालीबंगा जो है यहाँ पे उसको चूड़ियों का शहर कहा जाता है या कांच का नगर कहा जाता है। और सिंधु घाटी सभ्यता की जो विकास हुआ है सिंधु नदी के किनारे हुआ है, इसका आपको ध्यान रखना है। और मिस्र की जो सभ्यता है इसका विकास जो है नील नदी के किनारे हुआ है। और फरक्का जो नदी है इसका दजला और फरात नाम की दो नदियों के किनारे हुआ है, ठीक है, इसका ध्यान रखना है आपको। नोट विमुद्रीकरण यानी जो हमारी नोटबंदी हुई थी, ठीक है, नोटबंदी जो हुई थी, नोटबंदी कब हुई थी, यहाँ पे नोटबंदी की अगर बात की जाए तो नोटबंदी कब हुई थी, नोटबंदी तो यहाँ पे जो है 8 नवंबर 2016 को जो है नोटबंदी किया गया था, ठीक है, इसका आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? अभी मैंने बताया कि सरदार वल्लभ भाई पटेल को जो है भारत का बिस्मार्क कहा जाता है, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है। भारत में प्रथम रेलगाड़ी कब चलाई गई थी? तो यहाँ पे जो है राइट आंसर की अगर बात की जाए तो भारत में जो है प्रथम रेलगाड़ी 8 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को चलाई गई थी, ठीक है। 8 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को जो है प्रथम रेलगाड़ी भारत में चलाई गई थी, ठीक है। किसके शासनकाल में? तो लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में, लॉर्ड डलहौजी, ठीक है, लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में जो है प्रथम रेलगाड़ी को चलाया गया था, जो कि कितने दूर चली गई थी? तो 34 किलोमीटर। कहाँ से कहाँ तक? तो बम्बई से थाने तक, ठीक है, बम्बई से थाने तक, थाने तक, ठीक है, इसका आपको ध्यान रखना है, जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है, महाराष्ट्र। इसका आपको ध्यान रखना है कि कहाँ से कहाँ से, बम्बई से थाने तक कितनी, तो 34 किलोमीटर। किसके शासनकाल में? तो लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में। सबसे पहले नहर का निर्माण कराने वाला शासक कौन था? तो यहाँ पे सबसे पहले जो नहरों का निर्माण कराया था तो गयासुद्दीन तुगलक ने करवाया था, ठीक है। तो इसने जो है नहरों का निर्माण शुरू कर दिया था। लेकिन अगर सबसे अधिक नहरों की बात की जाए तो फिरोज शाह तुगलक जो है करवाया था, ठीक है। सबसे अधिक नहरों का निर्माण कराने वाला शासक जो था फिरोज शाह तुगलक था, इसका आपको ध्यान रखना है। और गयासुद्दीन तुगलक जो है यहाँ पे तुगलक वंश का संस्थापक था, इसका भी आपको ध्यान रखना है। निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य नेपाल से सीमा नहीं बनाता है? तो यहाँ पे जो है राइट आंसर की बात की जाए तो असम जो है यहाँ पे राइट आंसर हमारा है। ये इस प्रकार से देखा जाए तो इस प्रकार से जो है कुछ हमारा सिक्किम हो गया, ये इधर बढ़ते हैं तो ये हमारा उत्तराखंड हो गया, ठीक है, उत्तराखंड हो गया, यहाँ पे हमारा यूपी हो गया। इस प्रकार से देखा जाए तो यूपी, यहाँ पे थोड़ी सी अब बात की जाए तो हमारा बिहार हो गया। और इस प्रकार से जो है यहाँ पे देखा जाए इस प्रकार से जो है ये पश्चिम बंगाल है, ठीक है, ये पश्चिम बंगाल की सीमा लगती है। और इसके बाद जो है यहाँ पे जो है ये हमारा असम है, ठीक है। तो ये बीच में सिक्किम आ गया, जिसको आप देख सकते हैं बिहार की भी बॉर्डर लगती है, यहाँ पे यूपी की भी बॉर्डर लगती है, उत्तराखंड की भी बॉर्डर लगती है और सिक्किम की भी बॉर्डर लगती है। यहाँ पे जो हमारा बचता है असम, उसकी सीमा यहाँ पे नहीं लगती क्योंकि बीच में पश्चिम बंगाल आ जाता है, ठीक है, इसका आपको ध्यान रखना है। तो भारत के जो राज्य हैं उनकी एक वीडियो बनाई गई है, ठीक है, आप ज्योग्राफी के वीडियो में देख सकते हैं, वहाँ पे जो है इसको कंप्लीट किया गया है। तो इसको देखिए और कोई अगर समस्या होती है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी जो है अपनी जो <clears throat> तैयारी है उसको तैयार करने में जो है कोई दिक्कत महसूस ना हो, ठीक है। तो आप खुद को यहाँ पे परखिए और अगर कोई समस्या होती है तो उसको कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.